स्वागत है आपका हमारे YouTube channel what is में एक बार फिर से। आज की इस video में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं UNCED के बारे में, यानी earth summit के बारे में कि आखिरकार होता क्या है, इसका काम क्या होता है, Agenda 21 क्या है, UNFCCC क्या है, Kyoto protocol क्या है, Paris agreement क्या होता है और earth summit से जुड़ी सारी जानकारियाँ, इन सभी चीज़ों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं इस video में। तो बने रहिए हमारे साथ और अभी तक आपने अगर हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस कर लें ताकि इसी प्रकार के सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे on time. First of all, UNCED is also known as the Rio de Janeiro Earth Summit, the Rio Summit and the Rio Conference and the Earth Summit. यानी UNCED को ही Rio de Janeiro Earth Summit, the Rio Summit, the Rio Conference और earth summit के रूप में जाना जाता है। या तो आप UNCED बोल लीजिए या फिर earth summit बोल लीजिए या फिर रियो डी जेनेरियो समिट बोल लीजिए, फिर रियो कॉन्फ्रेंस बोल लीजिए, इन सब का मतलब एक ही होता है। सबसे पहली बात तो मैं आपको ये बता दूं कि earth summit जो हुआ था वो 3 जून उन्नीस सौ बानवे से लेकर 14 जून उन्नीस सौ बानवे तक हुआ था ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में, जिसके कारण से ही इसका नाम Rio de Janeiro earth summit के रूप में जाना जाता है। अब इसका उद्देश्य ये था कि ऐसा समाधान निकाला जा सके, ऐसा तरीका निकाला जा सके कि विश्व के सभी देशों का आर्थिक रूप से विकास भी किया जा सके और प्रकृति को बिना नुकसान पहुंचाए हुए, यानी प्रकृति भी सुरक्षित रहे और सभी देशों का आर्थिक रूप से विकास भी हो सके। ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में जो उन्नीस सौ बानवे में earth summit हुआ था वो अब तक का दुनिया भर के नेताओं का सबसे बड़ा गैदरिंग था। इसमें कुल पूरे विश्व के 178 देशों के नेताओं ने भागीदार लिया था या भाग लिया था। जब earth summit उन्नीस सौ बानवे में ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में हुआ था तब कुल 178 सभी 178 देशों के नेताओं ने संधि और समझौते के माध्यम से कमिट किया कि वे अपने अपने देशों का आर्थिक रूप से विकास करेंगे बिना प्रकृति को हानि पहुंचाए हुए और बिना नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज को हानि पहुंचाए हुए। नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज कहने का मतलब वैसे रिसोर्सेज जो एक बार यूज़ करने के बाद ख़त्म होते हैं, जैसे कि कोयला, पेट्रोल, इन सभी को बिना हानि पहुंचाए हुए वो अपने अपने देशों का आर्थिक रूप से विकास करेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया, जब earth summit हुआ था तो सभी 178 देशों के नेताओं के बीच में बहुत सारे संधि और समझौते हुए थे। उनमें से अगर कुछ की बात की जाए तो पहला था कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, दूसरा था United Nation Framework Convention on Climate Change जिसे कि UNFCCC के बारे रूप में भी जाना जाता है, तीसरा था Agenda 21, चौथा था फॉरेस्ट प्रिंसिपल। इसके अलावा दो protocol और थे, Kyoto protocol जो कि 1997 में हुआ था और इसके अलावा Paris agreement जो कि 2015 में हुआ था। इन सभी चीज़ों के बारे में विस्तृत रूप में video में हम आगे जानेंगे। अभी हम लोग देख लेते हैं कि जब earth summit उन्नीस में हुआ था, ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो में, तब उसमें कौन-कौन से ऐसे मुद्दे थे जिन पर चर्चा हुई थी, जिनको एड्रेस करने का कोशिश किया गया था। अब जो सबसे पहला मुद्दा था वो earth summit के दौरान वो ये था कि दुनिया भर के सभी देशों में जो टॉक्सिक कंपोनेंट्स पैदा होते हैं उनके देश के अंदर, या फिर पॉइजनस वेस्ट जैसे कि गैसोलाइन में लीड का प्रोडक्शन होता है, रेडियो एक्टिव केमिकल्स का होता है, वैसे कंपोनेंट्स जो कि हमारे इन्वायरमेंट के लिए हानिकारक हैं उनको सिस्टमेटिक तरीके से हैंडल कैसे किया जा सके। जो दूसरा मुद्दा था earth summit के दौरान वो ये था कि फॉसिल फ्यूल के यूज़ को कम कैसे किया जा सके। इसके लिए फॉसिल फ्यूल के लिए कोई अल्टरनेट सोर्स ऑफ एनर्जी का समाधान निकाला जा सके ताकि ग्लोबल क्लाइमेट चेंज पे कोई इफेक्ट ना पड़े। अब आपके मन में सवाल उठा होगा कि फॉसिल फ्यूल क्या होता है। तो फॉसिल फ्यूल वैसा फ्यूल होता है जो कि हमारे नेचर के द्वारा मिलता है। जब पेड़ पौधे जानवर मरने के बाद ज़मीन के नीचे चले जाते हैं तो वो फॉसिल फ्यूल में कन्वर्ट हो जाते हैं, जैसे कि कोयला, पेट्रोलियम, ये सब फॉसिल फ्यूल के कैटेगरी में आता है। तो इस मुद्दे पे चर्चा हुई थी कि इन सभी के यूज़ को कैसे कम किया जा सके, इनके लिए अल्टरनेट सोर्स ऑफ एनर्जी का डेवलपमेंट का समाधान निकाला जा सके।
अगर आपको ये video अच्छा लग रहा हो और हेल्पफुल लग रहा हो तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि video को दो सेकंड पॉज करके लाइक जरूर कर दें, क्योंकि होता है कि आपको video अच्छा भी लगा, हेल्पफुल भी लगा, आपने पूरा देखा भी, पर आप बाद में उसे लाइक करना भूल जाते हो। तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि video को पॉज करके लाइक जरूर कर दें।
जो तीसरा मुद्दा था जो रियो डी जेनेरियो के earth summit के दौरान जिस पर चर्चा हुई थी वो हुई थी कि पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन के इस्तेमाल को कैसे बढ़ाया जा सके, विश्व भर के सभी देशों में पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन के इस्तेमाल को कैसे बढ़ाया जा सके ताकि गाड़ियों की संख्या कम की जा सके। अब गाड़ियों की संख्या कम होगी तो गाड़ियों के द्वारा जो हार्मफुल गैसेज का प्रोडक्शन होता है उसे कम हो, वो कम होगा, वो कम होगा तो शहरों में भीड़ भाड़ कम होगी, शहरों में भीड़ भाड़ कम होगी तो शहरों में हेल्थ प्रॉब्लम कम होगा। इन सभी चीज़ों पर डिस्कशन की गई थी रियो डी जेनेरियो के earth summit के दौरान। जो अगला मुद्दा था जो कि earth summit के दौरान जिस पर चर्चा हुई थी वो था पानी। जिस तरीके से हमारी आबादी बढ़ रही है और पानी का जो सप्लाई है वो लिमिटेड है, यह सबसे बड़ा मुद्दा था earth summit के दौरान। इसको हैंडल करने का तरीका कैसे किसी हर एक देश को पानी के सप्लाई को हैंडल करना है, उसके यूजेस को हैंडल करना है, इस मुद्दे पे भी चर्चा हुई थी United Nations Conference on Environmental and Development यानी earth summit के दौरान। अब आते हैं उस मुद्दे पे जिसे कि हमने video में पहले छोड़ रखा था, वो ये कि कौन-कौन से ऐसे संधि और समझौते हुए थे इस अर्थ कॉन्फ्रेंस के दौरान, earth summit के दौरान दुनिया भर के 178 नेताओं के देश में। तो पहला था कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी। इस समझौते के अंतर्गत दुनिया भर के सभी 178 देशों के नेताओं ने यह संधि किया था, समझौता किया था कि वे अपने अपने देशों में पेड़ पौधे, जंगली जानवर और इंडेंजर्ड स्पीसीज, इंडेंजर्ड स्पीसीज बोलने का मतलब वैसे जानवर या वैसे जानवर जो कि विलुप्त होने के कगार पे हैं, इन सभी चीज़ को प्रॉपर तरीके से हैंडल करेंगे, इनका कंजर्वेशन करेंगे, प्रोटेक्शन करेंगे, ताकि हमारी आने वाली अगली पीढ़ी इन सभी चीज़ों को देख सके, इनके बारे में जान सके। जो दूसरा समझौता हुआ था इस समिट के दौरान वो था UNFCCC, जिसका कि Full form होता है the United Nation Framework Convention on Climate Change. इसको ग्लोबल वार्मिंग कन्वेंशन के भी रूप में जाना जाता है। इस समझौते के अंदर सभी एक
सत्तर देशों के नेताओं ने यह समझौता किया था कि वे वैसे अपने अपने देशों में वैसे गैसेस का इमिशंस को कम करेंगे जो कि विश्व के ग्लोबल वार्मिंग को इंक्रीज करने में मदद करते हैं, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और भी बहुत सारे गैस जो कि ग्लोबल वार्मिंग को इंक्रीज करते हैं, उनका इमिशन कम करेंगे। परंतु यह समझौता यह बताने में फेल हो हो गया कि किस देश को कितना कम करना है इन गैसेस का इमिशन ताकि ग्लोबल वार्मिंग पे कोई इफेक्ट ना पड़ पाए, जिस कारण से इस समझौते में सन उन्नीस सौ संतानवे में संधि किया गया और उस संधि का नाम दिया गया Kyoto protocol. इस protocol के अंदर सभी देशों को यह बताया गया कि किन को कितना किस गैस का इमिशन कम करना है, जो कि बाद में 2015 में Paris agreement के भी रूप में जाना जाता है। जो तीसरा मुद्दा था वो था Agenda 21। Agenda 21 वैसे 21 मुद्दे थे जिस पे सभी देशों ने संधि किया, समझौता किया कि जिनको अपने अपने देशों के अंदर वो सुधार करेंगे, जैसे कि गरीबी, हेल्थ केयर प्रमोट करना, अपने अपने देशों के अंदर रिसोर्सेज का मैनेजमेंट कैसे करेंगे, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट कैसे करेंगे, पॉल्यूशन पे कंट्रोल कैसे करेंगे, बायोटेक्नोलॉजी का मैनेजमेंट करना, रेडियो एक्टिव वेस्ट का मैनेजमेंट करना, समाज में बच्चे, नौजवान, NGO, local authority, business, workers, police, community, farmers, इन सभी के रोल को मजबूत करना और इनको बराबर का अधिकार देना, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर टेक्नोलॉजी, शिक्षा, ये सब का आदान प्रदान करना और भी बहुत सारे मुद्दे थे जिसपे कि इस Agenda 21 पे समझौता किया गया था। जो अगला समझौता था वो था फॉरेस्ट प्रिंसिपल। इस समझौते के अंतर्गत सभी 178 देश के नेताओं ने समझौता संधि किया कि वे अपने अपने देशों में रेन फॉरेस्ट को बढ़ावा देंगे ताकि ग्लोबल वार्मिंग के इफेक्ट को कम किया जा सके और पृथ्वी को सुरक्षित रखा जा सके।
अगर आपको ये video अच्छा लगा और हेल्पफुल लगा तो video को जाने से पहले लाइक ज़रूर कर दें और हो सके तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर किया करें, क्योंकि आपका हर एक लाइक और हर एक शेयर हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और अभी तक आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर प्रेस कर लें ताकि इसी प्रकार की सारी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे ऑन टाइम। धन्यवाद।